हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग सीखेंगे डी लेटर, ठीक है? डी ड क्या होता है? डक। डी का फोनिक साउंड है ड। Which letter is this? मालूम है आप लोग को ये कौन सा लेटर है? डी। क्या है ये? D. Which letter is this? D. अगर आपसे कोई पूछता है विच लेटर is this, तो आप क्या कहेंगे? डी, ठीक है। अब देखिए डी से होता क्या है? डी से होता है डॉग। आप बोलते हैं ना डी ड, डी ड डॉग बोलेंगे इसको। डी से डॉग होता है और डी से डक भी होता है, ठीक है। तो डी का फोनिक साउंड है ड। क्या है डी का फोनिक साउंड? ड। तो डी ड डॉग और डी ड डक, इस तरह से बोलने की प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। तो ये देखिए डी ड डक होता है। ये मैंने पिक्चर भी यहाँ पे आपको बना के दिखा दी है कि डी ड डक होता है। इस तरह से हम इसमें अब डी लिखने की प्रैक्टिस करेंगे। तो पहले डॉट्स पे ही हम पेंसिल से लिखने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो ये देखिए ये मैंने डॉट से डी बना रखा है और हम इस पर पेंसिल चलाएंगे, ठीक है। डॉट्स पे ही पेंसिल चलानी है। तो पहले हम स्टैंडिंग लाइन बनाएंगे। ये देखिए स्टैंडिंग लाइन बनाएंगे, up to down standing line, okay. और फिर इसके अंदर ऊपर से लेके नीचे तक इस तरह से हम कर्व बनाते आएंगे, ठीक है। ये देखिए यहाँ से स्टार्ट करेंगे और यहाँ पे एंड करेंगे और इस तरह से कर्व बनाते हुए आएंगे। वंस अगेन एक बार और देख लीजिए, यहाँ से स्टार्ट करेंगे, यहाँ पे एंड करेंगे और डॉट्स पे पेंसिल चलाते हुए हम कर्व बनाते हुए आएंगे, ठीक है। ये देखिए तो ये बन गया आपका डी, ठीक है। अब इसमें हम क्या करेंगे, कलर करेंगे। तो इसमें कलर ऐसे ही करना है सेम टू सेम। पहले आप एक स्टैंडिंग लाइन बनाएंगे और ऊपर से नीचे आप इस तरह से कर्व बनाते हुए आएंगे, ठीक है। बस ऐसे ही करना है आपको सारे कलर से, स्टैंडिंग लाइन और कर्व। तो ये हो गया आपका डी। और जितनी बार आप लिखेंगे उतनी बार बोलेंगे डी। ऐसे जब आप सारे कलर से करेंगे ना तो इसमें आप अपने आप ही कलर हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप इसको पूरा फिल करेंगे कलर को, कलर से राइट करके, ठीक है। और साथ में बोलेंगे भी डी, डी ड डक और डी ड डॉग और डी ड डॉल भी होता है, ठीक है। एक कलर को आप दो बार भी यूज कर सकते हैं। और इस तरह से स्टैंडिंग लाइन बनाएंगे, up to down standing line और फिर एक कर्व बनाएंगे। ये देखिए कलर भी हो गया है ना। तो इस तरह से आप अपनी कॉपी में इसको जो है वर्क करके सेंड करेंगे। Okay, do it.